जी हाँ बच्चों, हम सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट री NEET पर जो सुनवाई है वो एट्थ ऑफ जुलाई को करने वाला है। लेकिन सबसे बड़ा ये क्वेश्चन है कि क्या सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है कि दोबारा NEET हो या ना हो? मैं आपको बता दूं, बिल्कुल नहीं चाहती। हिंदुस्तान टाइम में एक आर्टिकल छपा है जिसमें क्लियरली बोला गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल फाइल की है कि दोबारा NEET कराने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कुछ पॉइंट भी रखे। नंबर वन, उन्होंने बोला है कि जो पेपर लीक हुआ है सिर्फ एक या दो सेंटर पर हुआ है, तो मास लेवल पर पेपर लीक नहीं हुआ है, तो सभी बच्चों का एग्जाम कराने की जरूरत नहीं है, पहली चीज। दूसरी चीज उन्होंने ये बोली है कि सीबीआई जांच कर रही है, जो भी दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हम करेंगे। एंड तीसरी, उन्होंने बोला कि जिन बच्चों ने मेहनत करके एग्जाम को पास आउट किया है, अगर री NEET हुआ तो ऐसे बच्चों के मार्क्स कम आएंगे और उनको पर्टिकुलर कॉलेज जो मिल रहा है वो भी नहीं मिलेगा। बात तो सही है, ठीक है, लेकिन यहां पर ये जो NEET का खेमा है सर, वो दो पार्ट में डिवाइड है। ज्यादातर बच्चे चाहते हैं कि NEET दोबारा हो, कुछ बच्चे चाहते हैं कि NEET दोबारा ना हो। और मैंने आपको पहले ही भी बताया था कि जिन बच्चों के 630 प्लस मार्क्स हैं तो वो नहीं चाहते कि NEET दोबारा हो, क्योंकि अगर वो दोबारा NEET का एग्जाम देते हैं तो डेफिनेटली उनके मार्क्स कम आएंगे, क्योंकि कंसिस्टेंसी के साथ अभी पढ़ाई नहीं हो पा रही है। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं, इसमें भी सबसे बड़ा ट्विस्ट आ गया है कि 50 प्लस स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल फाइल कर दी है कि मैं दोबारा NEET का एग्जाम नहीं देना चाहता, क्योंकि मेरी रैंक अभी ठीक है, सब कुछ ठीक है, मैंने कोई चीटिंग नहीं की है। अगर दोबारा हुआ NEET का एग्जाम तो कट ऑफ जो भी जाएगी, मेरी मार्क्स इतने नहीं आएंगे, तो मुझे जो मेडिकल कॉलेज मिल रहा है वो भी नहीं मिलेगा। अब ये खेमा टोटली दो पार्ट में बढ़ गया। अब समझ में नहीं आ रहा है क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन मेरे बच्चों, मैं आपको बता दूं, जो होगा देखा जाएगा, लेकिन आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, ठीक है। मेरे और आपके सोचने से कुछ होगा नहीं, जो फैसला होगा वो सबके लिए होगा। I hope so कि सुप्रीम कोर्ट स्टूडेंट के फेवर में फैसले ले। क्लियर है? बाकी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन जैसे आती है मैं आप तक पहुंचा दूंगा, बाकी आप पढ़ते रहिए। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।